Hello everyone, English study and research centre में आपका स्वागत है। Contractedforms या shortforms kya hote h? जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, shortforms शब्दों को छोटे रूप में लिखना या छोटे रूप में कहना। तो सीधी सी परिभाषा है इनकी, जब इंग्लिश के दो शब्दों को बोलते समय या लिखते समय छोटा करके इनको लिखा जाता है और उनको जो लेटर्स इनके हटाए जाते हैं उनकी जगह अपोस्ट्रॉफी का इस्तेमाल किया जाता है, तो उस अपोस्ट्रॉफी से जो छोटे किए हुए शब्द फॉर्मेट को हम contractedforms या shortforms बोलते हैं। जैसे can't, can not, I'd, I would, I had. इसमें I had की जगह आइड लिख दिया है, I would की जगह भी आइड लिखते हैं। इनका इस्तेमाल हम ज़्यादातर स्पीकिंग में करते हैं या इनफॉर्मल लेटर्स लिखने में या प्लेज में, नॉवेल्स में भी कभी-कभार इनका इस्तेमाल हमको देखने में मिल जाता है। फॉर्मल इंग्लिश राइटिंग में इन फॉर्म्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन इनफॉर्मल राइटिंग में भी और स्पीकिंग में भी इनका बहुत इस्तेमाल होता है। ध्यान रखें, contractedforms में जब दो शब्दों को छोटा लिखते हैं और उसकी जो लेटर्स हम हटाते हैं उसकी जगह अपोस्ट्रोफी का इस्तेमाल करते हैं तो वो contractedforms या shortforms कहलाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। पहले नंबर का एग्जाम्पल है आई, इसका फुल फॉर्म होता है I have. दूसरा है सीज, इसका होता है सीज या सी हैज़। आइल का I will और I shall. Want will not का वॉन्ट, ये याद रखना। Your, you are, इसको वाई ओ you are से कन्फ्यूजन नहीं करना। यहाँ अपोस्ट्रॉफी है, अपोस्ट्रॉफी है इसका मतलब है ये contracted form है, शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। जैसे कि डिडंट, did, इसमें did not की जगह डिडंट लिखा गया है, ओ को हटा करके अपोस्ट्रॉफी लगा दिया गया है, तो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है। इस शॉर्ट फॉर्म को हमको पता होना चाहिए कि इसमें जो एन और टी है इसको नॉट माना जाता है। अगर हम इस चीज़ को समझ लेंगे तो ग्रामर में हम मिस्टेक कम से कम करेंगे। वाट्स का क्या होता है, इसका होता है what is और what has. That's, ये वो शब्द हैं जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। That's it, तो that is और that has इसका इस्तेमाल है। Let's go ज़्यादातर हम बोलते हैं, तो लेट्स का क्या है, let us. Shall not का शॉर्ट फॉर्म होता है शांट। इसके अलावा और भी contractedforms है, पर ये महत्वपूर्ण contractedforms की सूची है। इसके अलावा ये contractedforms हमको सीखना क्यों ज़रूरी है, एन सी ई आर टी के सिलेबस में क्लास टेंथ के चैप्टर फोर में from the diary of Anne Frank में ये दिया हुआ है। आप देख लीजिए, contractedforms के बारे में दिया गया है एग्जाम्पल, और इसमें कहा है कि आप अपने पाठ्य पुस्तक की पूरे पाठ में से छांटिए contractedforms क्या-क्या होते हैं। तो इसकी अपनी उपयोगिता है, ये आना हमको बहुत ज़रूरी है।
दूसरा, व्याकरण में, ग्रामर में सम और एनी के, सम और एनी के में पूछ लिया जाता है कि इस कहाँ सम का इस्तेमाल होगा, कहाँ एनी का इस्तेमाल होगा। तो आई डिडंट वांट, अब एनीथिंग आएगा या समथिंग आएगा, तो जो लोग समझ जाएंगे कि डिडंट का अर्थ यहाँ एन टी नॉट है, वो एनीथिंग का इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो समथिंग लिखाएंगे तो समथिंग गलत हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव में हम एनी का इस्तेमाल करते हैं। तो इन चीज़ों का जानकारी के लिए हमें इंग्लिश के बेसिक्स आना चाहिए और contractedforms, shortforms और भी अलग चीज़ें हैं जैसे एब्रीविएशन, एक्रोनाइम, जो हम आगे पढ़ेंगे। तो इन चीज़ों का आना इंग्लिश को समझने के लिए, लिखने के लिए, बोलने के लिए बहुत ज़रूरी है। आज के लिए contractedforms, shortforms ही, आगे और भी टॉपिक्स इससे रिलेटेड पढ़े जाएंगे। Thank you.